Hello everyone, welcome back to my channel Analytical Guy. आज मैं आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस करूंगा। वो क्या है? Width and depth of distribution. जो भी Sales एग्जीक्यूटिव market विजिट कर रहा है उसके लिए Width और Depth मेजर करना बहुत ही जरूरी है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये कैसे होगा, plus how to ImproveyourSales using these two measurements. तो आइए चलिए देखते हैं। तो हमारा पहला Sales एनेबलर है Width of Distribution. Width क्या होती है? मानो आपके पास पांच आउटलेट्स हैं, जैसे कि इसमें दिख रहा है outlet A till outlet E। हमारे पास पांच Outlet हैं। तो जब Sales ऑफिसर market कवर कर रहा है, ये पांच Outlet कवर कर रहा है, तो हमारे इन पांच Outlet में से कितने आउटलेट्स में वो एक पर्टिकुलर SKU प्रेजेंट है, तो वो इससे समझ आता है। मानो अगर हमारा A, B, C, D, E पांचों Outlet में है तो हमारी जो Width Distribution बोलेंगे वो 100% होगी। तो width generally means in how many outlets a particular SKU brand is present. ठीक है। Second is this concept is useful to understand market coverage. अगर आपका जो SKU है हर Outlet पे है तो इससे आप market coverage कैलकुलेट कर सकते हो कि अगर आप 40 दुकान जा रहे हो पूरे दिन में, 40 में से 20 दुकान पे है तो आपकी 50% market coverage है, so and so forth. Third point, in ideal scenario our width distribution should be 100%, जो अभी डिस्कस किया। That means particular SKU is present at all the outlets, universe outlets. अब हम जो Width of Distribution, अ, इसको मेजर कर रहे हैं, इससे पता क्या चल रहा है? इससे हमारी ब्रांड की प्रेजेंस मेजर हो रही है। अगर हमारा जितना ज्यादा Outlet पे कवर होगा तो हमारी ब्रांड, ब्रांड की प्रेजेंस बहुत ज्यादा बढ़ेगी। So this is very important to enable your brand in terms of presence. तो ये हो गया Width of Distribution. अब हम दूसरे कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे, Depth of Distribution. Depth of Distribution हमारा Sales एनेबलर 2 हो गया। ये क्या कहता है कि एक Outlet पे अगर हमारा SKU है तो वो कितनी क्वांटिटी है। Depth generally means on an average how many SKU of how many quantity of SKU is present in the outlet where that SKU is present. अगर हमारा एक SKU है वो A outlet पर है तो उस A outlet पे वो SKU हमारे 4 क्वांटिटी है या 5 है या 10 है, तो वो हमारा Depth से पता चलेगा। ये हमें बताता है कि जो पोटेंशियल है Outlet का वो कितना अच्छा है।
Also selling more number of quantity in each outlet is very important to enhance your sales. तो हमारी Depth के वजह से हमारी Sales बढ़ेगी। अगर Sales ऑफिसर market जा रहा है, उस outlet पे अगर कवर कर रहा है, उसने एक SKU बेचा वर्सेस उसी SKU के 10 क्वांटिटी बेची, तो उसका सीधा सीधा Sales बढ़ गई। तो जो भी Sales ऑफिसर या एग्जीक्यूटिव market जा रहा है, इंश्योर करना है उसे कि एक outlet पे अगर उसका एक SKU, एक क्वांटिटी है, उसको कैसे 5 करा जाए या 10 किया जाए या 15 किया जाए। Correct. So volume of a particular SKU is measured using depth of distribution. तो अब हमने थ्योरेटिकली समझ लिया है कि Width और Depth होता क्या है, इसको हम कैलकुलेट करके समझाएंगे। ओके, तो हमारे जो एग्जांपल है, let's say there are number of outlets as 5। हमारे 5 outlet हैं A B C D E, और हमारे पास SKU है SKU 1, SKU 2, SKU 3, SKU 4, SKU 5। अगर आपको SKU के बारे में समझना है तो मैंने एक और वीडियो बनाई है कि what is SKU। SKU का please click that video in the top right window and you can watch that video. Alright, अब हमने जैसे बात करी है कि Width हो गया हम कितने outlet पे कवर कर रहे हैं, Depth हो गया कि एक पर्टिकुलर outlet पे कितना हम अंदर तक जा रहे हैं, कितना क्वांटिटी बेच रहे हैं, करेक्ट। तो अब हमने एग्जांपल में लिया है कि Outlet ए में SKU 1 2 है, SKU 2 एक क्वांटिटी है, SKU 3 की 3 क्वांटिटी है, SKU 4 की 4 क्वांटिटी है। Outlet बी में ये है, Outlet सी में SKU 5 और 4 है, Outlet डी में SKU 1 और 3 है और Outlet ई में कोई भी नहीं है। तो अब हमने Width निकालनी है। Width कैसे निकलेगी? अब हमें Width निकालने के लिए ये देखना है कि हमारे किस किस outlet पे आउट हमारा पर्टिकुलर SKU प्रेजेंट है। तो अगर हमें Width इसमें निकालनी है तो हम ये देखेंगे Outlet ए पे हमारा है, Outlet बी पे एटलीस्ट 1 SKU है, Outlet सी में है, Outlet डी में है, Outlet ई में नहीं है, 0। तो हमने Width जो निकाली है 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 0 divided by 5 into 100, तो 80% हमारी कवरेज हो रही है, कोई पर्टिकुलर कोई ना कोई SKU बिक रहा है, करेक्ट। और अगर हमें सेम एक पर्टिकुलर SKU के लिए निकालना है, फॉर एग्जांपल अगर हमें SKU 1 के लिए निकालनी हो तो SKU 1 हमारा Outlet ए में प्रेजेंट है, Outlet बी में नहीं है, Outlet सी में भी नहीं है, Outlet डी में है और Outlet ई में भी नहीं है। तो हम इस हिसाब से अगर निकालेंगे तो हमें निकलता है 1 एंड 2, हमारे दो outlet out of 5 outlet में SKU 1 प्रेजेंट है, 2 divided by 5 into 100 which is 40%। तो हमारे 40% Width निकल जाती है फॉर that particular SKU। ऐसे ही अगर हमें Depth निकालनी हो।
तो Depth कैसे निकलेगी? Depth of SKU three अगर मैंने एग्जांपल में निकाली है, वो क्या होगी? SKU three हमारा Outlet ए में थ्री है, करेक्ट, Outlet बी में वन है, Outlet सी में जीरो है, Outlet डी में फाइव है, Outlet ई में जीरो, डिवाइडेड बाय थ्री। थ्री क्यों? क्योंकि तीन ऐसे Outlet है जिनमें हमारा एक क्वांटिटी तो है ही उस SKU three की, तो हमें वही Outlet लेने हैं जहां पर वो SKU प्रेजेंट है। तो हमारा Outlet ए, बी और डी में प्रेजेंट है, तो उसमें कितना प्रेजेंट है? Three plus one plus five which is nine, divided by number of outlet which are selling that outlet, that SKU, which is nine divided by three is three. तो हमारा एवरेज निकल गया कि यार SKU three हमारा थ्री क्वांटिटी बिक रहा है हर Outlet पे। तो ये Depth हो गया। हर कंपनी का एक पर्टिकुलर बेंचमार्क क्रिएट होता है कि Depth हमारी एटलीस्ट टेन होनी चाहिए, फिफ्टीन होनी चाहिए, ट्वेंटी होनी चाहिए, फाइव होनी चाहिए। तो उसके बेसिस पे आप इसको कंपेयर करते हो कि आप बेंचमार्क को कवर कर रहे हो, क्रॉस कर भी पा रहे हो, नहीं कर पा रहे हो। ऐसे ही Width की बात है। So if you have to enhance your sales performance, अगर आपको लगता है Sales हमें बढ़ानी है, तो इन दोनों कॉन्सेप्ट्स को ध्यान रखना है कि Width हमारा कितने आउटलेट्स में प्रेजेंट है, सेकंड Depth एक पर्टिकुलर Outlet में प्रेजेंट है तो कितने क्वांटिटी प्रेजेंट है, क्योंकि अगर हम क्वांटिटी बढ़ाएंगे तो जाहिर सी बात है Sales हमारी बढ़ेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. अगर आपको और भी Sales के कॉन्सेप्ट्स और फंडा को समझना है, FMCG, CPG इंडस्ट्री के बारे में समझना है, कुछ भी इससे रिलेटेड समझना है, तो प्लीज़ फॉलो मी, सब्सक्राइब करिए। इसमें और भी मैंने वीडियोस अपलोड की हैं, तो उससे शायद आपको काफ़ी कुछ नॉलेज मिलेगी। Thank you so much for watching.